Guys, welcome back to the new video. I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो गाइस आज हम डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे वीकली Current Affairs जो कि हमारे रहे हैं यहाँ पे थ्री दिसंबर से लेके टेन दिसंबर तक। और अगर आपने हमारे इंस्टाग्राम पेज को अभी तक फॉलो नहीं किया है तो हमारे इंस्टाग्राम पेज को भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा, वो यहाँ पे दिया गया है current underscore dot affair underscore. तो इसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। यहाँ पे दोनों फॉर्मेट में मैं daily current affairs को अपडेट करता हूँ। तो let's move on to the first question. Which has become the first state in the country to get 5G services in all districts? तो आपको बताना है कि कौन सी ऐसी पहली स्टेट बनी है जिसके यहाँ पे सारे डिस्ट्रिक्ट्स में 5G services install कर दी गई हैं। तो यहाँ पे आपके चार ऑप्शंस हैं, तेलंगाना, तमिलनाडु, गुजरात एंड हरियाणा। तो आपका यहाँ पे सही आंसर जो होगा वो है गुजरात। गुजरात पहली डिस्ट्रिक्ट बनी है यहाँ पे इंडिया की जिसके यहाँ पे सारे डिस्ट्रिक्ट में 5G services install कर दिए गए हैं और ये किए गए हैं यहाँ पे रिलायंस जियो के द्वारा। ओके, यहाँ पे गुजरात की 33 डिस्ट्रिक्ट्स में सभी जगह पे 5G services को इंस्टॉल कर दिया गया है और गुजरात पहली स्टेट बनी है ऐसा करने वाली। 100% गुजरात यहाँ पे पहली स्टेट बन गई है जहाँ के 100% 5G network यहाँ पे हो गया है। तो इसे याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। Let's move on to the next question. Which Tamil writer has been selected for the Kuvempu National Award? तो आपको बताना है कि कौन से तमिल तमिल राइटर हैं जो कि यहाँ पे सिलेक्ट किए गए हैं for the Kuvempu National Award. तो आपके चार ऑप्शन यहाँ पे आपकी स्क्रीन पर ये रहे और आपका यहाँ पे जो सही उत्तर है वो रहा है अन्नामलाई अलायस इमायम। तो ये यहाँ पे तमिल राइटर बने जिनको यहाँ पे मिला है अभी कुवेंपु नेशनल अवार्ड। एंड यहाँ पे इनकी पिक्चर भी आप देख सकते हैं। इनको यहाँ पे जो मिला है बेसिकली 118th birth anniversary programme था, वहाँ पे ये अवार्ड दिया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट अवार्ड है ये और ये दिया गया है यहाँ पे basically anniversary programme on 27 December 29 at Kuppalli in Thirthahalli taluk. तो उनको ये अवार्ड मिलेगा यहाँ पे ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर को, जब यहाँ पे कुवेंपु जी की वन एटीन्थ बर्थ एनिवर्सरी होगी उस दिन को ये अवार्ड दिया जाएगा। और आप इनका नाम जरूर याद रखिएगा, वी अन्नामलाई ए के इवायम। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ये अवार्ड भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसे याद रखिएगा, इनका नाम भी याद रखिएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which state government has launched the anaemia eradication programme Amlan? तो आपको बताना है कौन सी स्टेट ने यहाँ पे एनीमिया जो कि एक बीमारी होती है एरेडिकेशन प्रोग्राम इसका स्टार्ट किया है जिसका नाम है एमलान। तो आपके चार ऑप्शंस यहाँ पे ये रहे, न्यू दिल्ली, उड़ीसा, पंजाब एंड हरियाणा। तो आपका यहाँ पे जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा उड़ीसा। उड़ीसा ने ये प्रोग्राम को लॉन्च किया है अभी।
तो उड़ीसा के जो हमारे चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक, उनके द्वारा यहाँ पे एमलान, जिसकी की फुल फॉर्म है अनीमिया मुक्त लक्ष्य अभियान, इसको लॉन्च किया है अपनी स्टेट में। And this programme will be ruled out in 55,000 government and government aided school and 74,000 Anganwadi centres across the state. तो ये पचपन हजार गवर्नमेंट स्कूल्स एंड चौहत्तर हजार आंगनवाड़ी सेंटर्स में इस प्रोग्राम को चलाया जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये एनीमिया एक जो कि बीमारी होती है उसके एरेडिकेशन के लिए इस प्रोग्राम को लॉन्च किया गया यहाँ पे उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर जो हैं नवीन पटनायक के द्वारा। तो इसे याद रखिएगा, ये पूरी चीज़ आप पढ़ सकते हैं, मैंने यहाँ पे दी है और ये यहाँ पे इनकी फ़ोटो है नवीन पटनायक जी की। ओके, तो इसे याद रखिएगा, अनीमिया एरेडिकेशन प्रोग्राम जिसको लॉन्च किया गया है यहाँ पे उड़ीसा के द्वारा। ओके, तो let's move on to the next question. Who has been appointed by SEBI as the new MD CEO of BSE? Board stock exchange के यहाँ पे एमडी और सीईओ किसको अपॉइंट किया गया है यहाँ पे सेबी के द्वारा, ये आपको बताना है। तो ये रहे आपके चार ऑप्शंस यहाँ पे। I hope आपने अपना सही उत्तर चुन लिया होगा। तो यहाँ पे आपका जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा सुंदरा रमन रामामूर्ति। सुंदरा रमन रामामूर्ति को यहाँ पे अपॉइंट किया गया है एमडी सीईओ नए बोर्ड ऑफ बी बेसिकली बीएसई के new MD and CEO by the SEBI. तो यहाँ पे बात हो रही है बेसिकली सेबी की। सेबी की फुल फॉर्म क्या है पहले ये आप जान लीजिए। सेबी की जो फुल फॉर्म है वो है securities and exchange board of India. तो इनकी एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया गया यहाँ पे सुंदरा रमन रामामूर्ति को, ये आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है। ओके, और यहाँ पे और बाकी चीजें आप पढ़ सकते हैं अगर पढ़ना चाहें, काफी चीजें लिखी हुई हैं यहाँ पे। तो बेसिकली आपको ये नाम याद रखना है इनका, रामामूर्ति जी का, जिनको अभी एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया गया है। ओके, तो let's move on to the next question. What is the rank of Mumbai in the recently released global prime cities index? तो आपको बताना है कि मुंबई का रैंक क्या रहा है यहाँ पे, जो अभी इंडेक्स लॉन्च किया गया है ग्लोबल प्राइम सिटीज का। ओके, तो ये आपके चार ऑप्शंस यहाँ पे ये रहे और यहाँ पे आपका जो सही उत्तर रहने वाला है वो रहने वाला है twenty second, twenty seven second rank रहा है यहाँ पे मुंबई का in the global prime cities index. Okay, and Mumbai यहाँ पे पिछली बार अगर बात करें हम तो वो था थर्टी नाइन्थ रैंक पे था और इस बार जो है मुंबई यहाँ पे आ गया है ट्वेंटी सेकंड रैंक पे। ओके, इस इंडेक्स में। एंड बेंगलुरु आल्सो, यहाँ पे बेंगलुरु जो है वो भी अपना रैंक उसने काफ़ी अप किया है इस इंडेक्स में। पिछली बार बेंगलुरु, बेंगलुरु जो था वो था फोर्टी फर्स्ट नंबर पे, अभी वो आ गया है ट्वेंटी सेवन्थ नंबर पे। एंड न्यू दिल्ली आल्सो यहाँ पे पिछली बार थर्टी एट नंबर पे था और इस बार वो थर्टी सिक्स नंबर पे आ गया है। तो इसे याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
Which ministry has launched a national campaign named Nayi Chetna? तो आपको बताना है कौन सी मिनिस्ट्री ने यहाँ पे ये नेशनल कैंपेन लॉन्च किया है जिसका नाम है नई चेतना। तो ये रहे आपके चार ऑप्शंस यहाँ पे। तो यहाँ पे आपका जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा ministry of rural. Ministry of rural ने यहाँ पे ये नेशनल कैंपेन लॉन्च किया जिसका नाम है नई चेतना। तो ये एक मंथ का यहाँ पे एक लॉन्ग कैंपेन है यहाँ पे। ऑल्सो इसको हम कह सकते हैं एक जन आंदोलन है या पीपल्स मूवमेंट है। इसको मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है। एंड बेसिकली इसमें जो वुमेन्स के ऊपर ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट किया जा रहा है बेसिकली इसमें इसमें जो वुमेन्स हैं जो कि रूरल एरियाज में रहती हैं अनअवेयर होती हैं various mechanism available to raise their concern. तो बेसिकली जो कई यहाँ पे औरतें हैं वो यहाँ पे रूरल एरियाज में रहती हैं जिनको पता नहीं है कि कई मैकेनिज्म ऐसे हैं जिसके द्वारा वो अपनी आवाज़ उठा सकती हैं अपने ऊपर हो रहे जुल्म के खिलाफ या कोई भी जो सामाजिक प्रकृति है उसके खिलाफ वो आवाज़ उठा सकती हैं। बेसिकली उसके बारे में उनको पता लग सके मैकेनिज्म के बारे में, उसके लिए इस कैंपेन को लॉन्च किया गया है। ओके, एंड जो ये कैंपेन है इसको लॉन्च किया गया है on the international day of international day for the elimination of violence against women, जिसको हमने मनाया ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर को। तो यहाँ से आपका एक और क्वेश्चन मैंने बना दिया कि international day for the elimination of violence against women हम मनाते हैं ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर को। ओके, तो बेसिकली इसको वुमेन्स के अमंग अवेयरनेस लाने के लिए इस प्रोग्राम को मिनिस्ट्री ऑफ रूरल के द्वारा लॉन्च किया गया है। ओके, तो याद रखिएगा इसे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which city has planned India's first retail municipal green bond for the solar plant? तो आपको बताना है कौन सी सिटी ने प्लान किया है यहाँ पे इस first municipal green bond for the solar plant. Okay, तो यहाँ पे आपके चार ऑप्शंस ये रहे, भोपाल, पुणे, इंदौर एंड गुरुग्राम। तो यहाँ पे आपका जो सही उत्तर है वो है इंदौर। इंदौर ने यहाँ पे इसको प्लान किया है यहाँ पे बेसिकली सोलर प्लांट को अप्लाई करने के लिए। इंदौर आप जानते हैं पिछले तीन साल से यहाँ पे सबसे साफ सिटी का जो खिताब है वो जीता हुआ आ रहा है, और अब उन्होंने यहाँ पे ये सोलर प्रोजेक्ट लगाने का भी नया प्लान किया है और जो काफ़ी अच्छा प्लान है क्योंकि हम ग्रीन एनर्जी की तरफ जाने वाले हैं यहाँ पे बेसिकली। तो ये काफ़ी अच्छा प्लान है यहाँ पे। इंदौर ने इसको बेसिकली प्लान किया है, तो आपको याद रखिएगा इंदौर का नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो move on to the next question. Who has recently honoured with the Emissary of Peace Award? तो आपको बताना है कि इनको यहाँ पे basically emissary of peace award से सम्मानित किया गया है। तो ये रहे आपके चार ऑप्शंस। तो यहाँ पे आपका जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा श्री श्री रविशंकर। श्री श्री रविशंकर को यहाँ पे इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है और ये अवार्ड बेसिकली दिया जाता है यूएसए में।
तो Indian spiritual leader and global humanitarian Shri Shri Ravishankar bestowed with the prestigious Emissary of Peace Award by the National Civil Rights Museum in the US city of Memphis. तो बेसिकली यूएसए में ये अवार्ड इनको दिया गया है रवि रविशंकर को, श्री श्री रविशंकर को। तो इसे याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। ओके, तो इसे याद रखिएगा। बेसिकली जो है वो एक जो है रविशंकर जी हैं, ये एक प्रोग्राम चलाते हैं I stand for peace tour. तो बेसिकली इनको इसी के लिए एक अवार्ड दिया गया है ये, तो आपको ये भी याद रख सकते हैं। बेसिकली इनका नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखने की अवार्ड इनको क्यों देंगे, क्योंकि इससे सीधा सीधा क्वेश्चन ही बनेगा और कुछ भी इसमें नहीं बन सकता। ओके, तो इसे याद रखिएगा इनका नाम इस क्वेश्चन से। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which para athlete has been given the para sports person of the year award? तो आपको बताना है कौन से पैरा एथलीट को यहाँ पे para sports person of the year award दिया गया है। तो ये रहे आपके चार ऑप्शंस यहाँ पे। यहाँ पे आपका जो सही उत्तर है वो है अवनी लेखरा। तो अवनी लेखरा को यहाँ पे बेसिकली ये अवार्ड दिया गया है। यहाँ पे आप इनकी पिक भी देख सकते हैं। ओके, तो इन्होंने अभी यहाँ पे दो मेडल जीते थे यहाँ पे इन दी टोक्यो 2020 पैरालंपिक्स में, एंड इनको अभी para sports person of the year award दिया गया है। ओके, और आप पे कोई यहाँ पे कहीं दो और नाम भी हैं, इनको भी आपको याद रखना है। बेसिकली एक नाम तो है यहाँ पे जो थे फॉर्मर रणजी क्रिकेटर थे सरकार, सरकार तलवार, उनको दिया गया है यहाँ पे life time achievement of the year award. तो ये भी आपको उनका या, नाम भी याद रखना है। और एक जो है यहाँ पे श्रेय काद्यान, इनको दिया गया है special sports person of the year award. और बेस्ट मेल कोच का अवार्ड है वो दिया गया है आर बी रमेश को, और बेस्ट फीमेल कोच का अवार्ड जो है वो दिया गया है नोनिती लाल, नोनिता लाल कुरैशी को। तो ये नाम्स को आपको या, नेम्स को आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट नेम्स है, इनका नाम आपको जरूर याद रखना है। अवनी लेखरा जिनको para sports person of the year award मिला है। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है, इसे याद रखिएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who has been named as the chairman of the National Statistical, Statistical sorry, Commission? आपको बताना है कि किनको यहाँ पे चेयरमैन बनाया गया है इस कमीशन का। तो ये रहे आपके चार ऑप्शंस यहाँ पे। ये है यहाँ पे अनुब्रता विश्वास, राजीव लक्ष्मण करंदीकर, मुकेश कुमार जैन एंड ऋषि गुप्ता। तो यहाँ पे आपका जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा राजीव लक्ष्मण। राजीव लक्ष्मण को यहाँ पे चेयरमैन बनाया गया है नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन का। ओके, तो ये यहाँ पे आप इनकी पिक्चर भी देख सकते हैं।
अगर नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन की हम बात करें, इसकी स्थापना होती है एक जून 2005 को और इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं वो है न्यू दिल्ली में। एंड बेसिकली जो है <clears throat> इस यहाँ पे नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन जो है ये इनका थ्री इयर्स का पीरियड होगा जिसके लिए इनको यहाँ पे अपॉइंट किया गया है राजीव लक्ष्मण की को। इनको ये आप याद रखिएगा इनका नाम, और इसकी जो स्थापना हुई थी वो भी आप याद रखिएगा। इसका हेडक्वार्टर्स जो है वो है न्यू दिल्ली में, ये भी आप याद रखिएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has win the Kamla Devi Chattopadhyay NIF award for the book based on Chipko movement. तो आपको बताना है कि किन्होंने यहाँ पे कमला देवी चट्टोपाध्याय अवार्ड जीता है for the book of Chipko movement. तो आपको बताना है ये बुक किसने लिखी है। तो ये रहे आपके चार ऑप्शंस। यहाँ पे आपका जो सही उत्तर है वो है शेखर पाठक। शेखर पाठक ने इस बुक को लिखा है और उनको इस बुक के लिए ये अवार्ड भी दिया गया है। तो याद रखिएगा इनका नाम काफी इंपॉर्टेंट नाम है। अगर हम बात करें यहाँ पे प्रीवियस विनर्स की, जिन्होंने पहले इस अवार्ड को जीता है, तो उनका नाम है मिलान वैष्णव, 2018 में इन्होंने इस अवार्ड को जीता। औरनित शानी इन्होंने जीता 2019 में। अमित आहूजा एंड जयराम रमेश इन्होंने जीता 2020 में इस अवार्ड को। एंड दिनियर पटेल इन्होंने जीता 2021 में इस अवार्ड को। तो आपको याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है ये। अभी ये अवार्ड मिला है यहाँ पे शेखर पाठक को फॉर his book and for his book and उनकी बुक का जो नेम है वो है द चिपको मूवमेंट। इसे याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। उनको यहाँ पे इस अवार्ड के लिए यहाँ पे जो राशि मिली है वो राशि मिली है पंद्रह लाख इस अवार्ड के लिए, और वो एक ट्रॉफी मिली है उनको इसके लिए। तो इसे याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। What is the rank of India in the global aviation safety ranking? तो आपको बताना है इंडिया की रैंक क्या रही है यहाँ पे ग्लोबल एविएशन सेफ्टी रैंकिंग में। तो यहाँ पे आपका जो सही उत्तर है वो है फोर्टी एट्थ। फोर्टी एट्थ रैंक रही है इंडिया की इस रैंकिंग में। तो इंटरनेशनल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर्स की बात करें हम, ये है मॉन्ट्रियल कनाडा में, और इसकी स्थापना होती है वो हुई है सेवन ऑफ दिसंबर 1944 को। International civil aviation organisation council के जो प्रेसिडेंट है वो है यहाँ पे साल्वाटोर स्किएंटानो, एंड जो इनके जो सेक्रेटरी जनरल है वो है यहाँ पे जोआन कार्लोस सालाजार गोमेज। तो ये नाम आप याद रखिएगा। स्थापना इसकी हुई है सेवन दिसंबर 1944 को। इसका हेडक्वार्टर्स है कनाडा में, एंड अभी जो इसमें इंडिया का रैंक जो आया है वो आया है फोर्टी एट्थ। ओके, तो इसे याद रखिएगा। इसमें जो इस रैंक में जो टॉप किया है वो किया है सिंगापुर ने इस रैंक में। सिंगापुर ने इस रैंकिंग में टॉप किया है, followed by the United Arab Emirates and the South Korea. ये दोनों सेकंड पोजीशन पे हैं, सेकंड एंड थर्ड पोजीशन पे हैं बेसिकली। यूएई है सेकंड पोजीशन पे एंड साउथ कोरिया है थर्ड पोजीशन पे। ओके, तो इसे याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who has become the first Indian to win a silver medal in the Asia Junior Badminton Championship 2022? तो आपको बताना है यहाँ पे कौन से यहाँ हमारे यहाँ पहले भारतीय बने हैं जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता है in the Asia junior badminton championship 2022? तो ये रहे आपके चार ऑप्शंस यहाँ पे। यहाँ पे आपका जो सही उत्तर है वो है उन्नति हुडा। उन्नति हुडा यहाँ पे बने हैं पहले इंडियन जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता है in the Asia junior badminton championship. यहाँ पे बेसिकली इनकी आप पिक्चर भी देख सकते हैं उन्नति हुडा की। तो बेसिकली ये फाइनल में हार गई हैं थाईलैंड की शारूनराक विटिडसारन से। तो अभी इन्होंने सिल्वर से ही इनको सबर करना पड़ा, बट ये ऐसा करने वाली भी पहली महिला बन गई हैं यहाँ पे। ओके, तो इसे याद रखिए, काफी इंपॉर्टेंट नाम है इनका उन्नति हुडा। ओके, तो इंडिया ने यहाँ पे बैडमिंटन एशिया जूनियर चैंपियनशिप में अपना सफर फिनिश कर दिया है with the 5 medals, 3 silver and the 2 bronze. Okay, तो इसे याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। In which Indian city the first time real gold ATM has been installed? तो आपको बताना है कौन सी इंडियन सिटी में पहली बार रियल गोल्ड एटीएम को इंस्टॉल किया गया है। तो ये रहे आपके चार ऑप्शंस। यहाँ पे आपका जो सही उत्तर है वो है हैदराबाद। हैदराबाद में पहली बार ऐसा एटीएम इंस्टॉल किया गया। इंडिया का नहीं है, पूरे वर्ल्ड का पहला ऐसा एटीएम है जिसमें से सीधा गोल्ड निकलेगा। आप अपने यहाँ पे कार्ड डालोगे तो गोल्ड निकलेगा, उसमें गोल्ड के कॉइन्स आप यहाँ पे इस एटीएम से निकाल सकते हैं। ओके, तो ये हैदराबाद में इंस्टॉल किया गया है। The ATM firm says aims to give access to varied audience. Anybody can withdraw gold. यहाँ पे 24 आवर आप कभी भी यहाँ पे गोल्ड विड्रॉ कर सकते हैं। Okay, apart from debit and credit cards, buyers can also use prepaid and postpaid smart cards to withdraw the yellow metal. तो बेसिकली आप कार्ड डालेंगे और आपको गोल्ड के सिक्के इसमें से निकलेंगे। ओके, तो ये अभी हैदराबाद में इंस्टॉल किया गया है, इसको याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। In which state seventh edition of Sangam exercise between India and US has been organized? तो आपको बताना है सेवंथ एडिशन जो है संगम एक्सरसाइज जो कि हम यूएस के साथ करते हैं, उसका यहाँ पे सेवंथ एडिशन कहाँ पे बेसिकली ऑर्गेनाइज किया गया। तो ये रहे आपके चार ऑप्शंस यहाँ पे। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर रहेगा वो रहेगा गोवा। गोवा में इसका ऑर्गेनाइज इसको किया गया है सेवंथ एडिशन को, संगम एक्सरसाइज को। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, इसका सेवंथ एडिशन था, इसमें इंडिया और यूएस दोनों की नेवीज ने यहाँ पे बेसिकली प्रैक्टिस की। तो इसे आप याद रखिएगा। इसको पहली बार कंडक्ट किया गया था 1994 में, ये भी आप याद रखिएगा। ये 3 वीक्स की एक्सरसाइज होती है बेसिकली। तो इसको पहली बार 1994 में कंडक्ट किया था, इस बार इसका सेवंथ एडिशन था और इसको यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया गोवा में। ओके गाइस, तो इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा वो है which Indian startup has been given the Earthshot Award 2022। तो आपको बताना है कौन से इंडियन स्टार्टअप को यहाँ पे दी अर्थशॉट अवार्ड मिला है 2022 का। तो यहाँ पे जो आपका सही उत्तर रहेगा वो रहेगा खेती। इंडिया का जो एक स्टार्टअप है जिसका नाम है खेती, इसको यहाँ पे दी अर्थशॉट अवार्ड मिला है यहाँ पे। और ये अवार्ड यहाँ पे दिया गया है बेसिकली ये अवार्ड किस, इसमें बेसिकली स्टार्टअप में है क्या, जो स्मॉल स्केल फार्मर्स हैं उनको बेसिकली कैसे उनकी इनकम ग्रो हो सकती है, कैसे वो अपनी ज़मीन का बेस्ट यूज़ करके अच्छी फसलें उस पर उगा सकते हैं, बेसिकली ये सब कुछ इस स्टार्टअप में इंक्लूड किया गया है। ओके, एंड ये तेलंगाना का बेसिकली स्टार्टअप है एंड इसके जो को फाउंडर एंड सीईओ हैं वो हैं यहाँ पे कौशिक काबागांतुलु, बेसिकली इसके जो सीईओ हैं इस स्टार्टअप के, और उनको ये अवार्ड दिया गया है बेसिकली। और ये अवार्ड को फाउंड किया गया था यहाँ पे प्रिंस विलियम के द्वारा एंड ये बेसिकली इसका सेकंड एडिशन था। ओके, तो इसे याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who has been chosen as the person of the year for 2022 by the Time magazine? Very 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 important question guys. किसको यहाँ पे person of the year, year award, person of the year चुना गया है by the Time magazine for the 2022? तो यहाँ पे ये रहे आपके चार ऑप्शंस। यहाँ पे आपका जो सही उत्तर है वो है वोलोदिमीर जेलेंस्की। बेसिकली यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट हैं इनको यहाँ पे चुना गया है person of the year by the Time magazine. तो इनका नाम तो आपने सुना होगा, काफी चर्चित रहा है इस साल में रशिया के साथ जो इनकी फाइट चल रही है उसमें इन्होंने काफी अहम योगदान दिया, तो इनको यहाँ पे person of the year award मिला है। तो गाइस यहाँ पे अगर आप ये पूछेंगे कि कोई इंडिया का ऐसा बंदा था जिसको कि person of the year award दिया गया हो कभी भी टाइम मैगजीन के द्वारा, तो जी हाँ, इसका उत्तर है महात्मा गांधी। महात्मा गांधी को चुना गया है यहाँ पे Time magazine for person of the year award by the Time magazine. For the person of the year चुना गया था महात्मा गांधी को इन 1930, 1930 में चुना गया था ये, और ये पहले इंडियन थे तब से जिनको यहाँ पे पर्सन ऑफ द ईयर चुना गया by the Time magazine. Okay, उसके बाद आज तक किसी भी इंडियन को नहीं चुना गया है। और ये अवार्ड को देना कब शुरू किया गया था? इसको शुरू किया गया था 1927 में। और पिछली बार पर्सन ऑफ द ईयर किसको चुना था टाइम मैगजीन में? तो उसने चुना था टेस्ला के जो फाउंडर हैं, space Tesla and SpaceX के जो चीफ हैं बेसिकली वो हैं एलोन मस्क, उनको चुना गया था पिछली बार पर्सन ऑफ द ईयर। और इस बार चुना गया है वोलोदिमीर जेलेंस्की को, यूक्रेन के प्रेसिडेंट। तो इसे याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। When was the International Civil Aviation Day celebrated? तो आपको बताना है इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे कब मनाया गया था। तो इसका जो आपका सही उत्तर रहने वाला है वो रहने वाला है सेवन्थ ऑफ दिसंबर को। सेवन्थ ऑफ दिसंबर को हमने मनाया इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे।
और इसका जो बेसिकली इस बार थीम रहा है वो रहा है advancing innovation for for global aviation development. तो इसका ये थीम रहा है ये advancing innovation for the global aviation development, इसको याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और अभी हमने ये भी पढ़ा था the international civil aviation organisation का हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है, मॉन्ट्रियल कनाडा में। ओके, तो इसे याद रखिएगा। 1994 को इसकी स्थापना हुई थी, ये भी आप हम पढ़ चुके हैं। तो ये आपके आज के वीकली current affairs थे गाइस। तो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मैंने बने, वो मैंने आपको बना के दिए। तो गाइस अगर आपको हमारा लेक्चर पसंद आता है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, और इंस्टाग्राम पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे डेली मैं अपडेट देता रहता हूँ। और मैं अभी काफ़ी पर्टिकुलर टॉपिक्स के वीडियो लेके आने वाला हूँ, बुक्स और ऑथर्स के ऊपर, और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं बच्चों के लिए, उसके लिए भी हम वीडियो बना रहे हैं और मैं लेके आऊँगा जल्दी, वो वीडियो अपलोड होगी चैनल पे, तो उसको सब्सक्राइब कर दीजिए कर दीजिएगा। और कमेंट्स में अपने बेसिकली सजेशंस जरूर दीजिए दिया कीजिए कैसे हम अप्रूव कर सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं यहाँ पे बेसिकली अपने आप को। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू गाइस।